पुलिस अदिक्षक मेनपुरी के निर्देशा नुसार जन्बत में ऑपरेशन पताल एवं शिकंजा के अंतरगत थाना एलाव पुलिस टीम को बड़ी सफलता मिली है यहां पुलिस ने अवैद शस्त्र फैक्टरी का भंडा फूर करते हुए तीन अवयूपतों को ग्रफतार किया है इनके पास से भारी मात्रा में अवैद शस्त्र बा शस्त्र बनाने के उपकरण बरामत किये गए है मेनपुरी के ग्राम अघार के अवधीश पुत्र कनिहलाल अपने घर में अपने साथ्यों के साथ मिलकर अवैद शस्त्र बनाने के फैक्टरी चला रहे थे और अव अभियुक्त गिरफ्तार किये गए, उनके कबजे से 15 तमंचे 3 खोका कार्थूस समीत अवैद शस्त्र बनाने के समस्त उपकरण बरामत हुए, अभियुक्त गण लंबे समय से अवैद शस्त्र की फैक्टरी का संचालन करते आ रहे हैं, भारी मातरा में अवैद रूप से निर अभियुक्त गई है, ये अगहार के अधेश के बारे में जानकारी मिल रही थी, कि बहुत दिनों से इनके द्वारा ये अवैद शस्त्र बनाये जा रहा है, और इसके आसपास के जनपदों में सप्लाई किया जा रहा है, इस सूचना के आधार पर S.O.L.A.O. द्वारा रवी, ओधेश और दीपक को, और इस काम में जो तीन और सहयोगी हैं, जो दूसरे जनपदों में भी ले जाकर कि इसको बेजते हैं, जगजीवन, राम, राजेश, शर्मा और छोटु इनकी तलाश की जा रही है, इसमें इनका एक बहुत बड़ा ये ये नेक्सस है, जो न सिर्फ इस जनपद में, बलकि अगल बगल के जनपदों में भी सप्लाई करते हैं, इसमें अभी बेचना के दौरान जो भी अन्य तथे आएंगे, तदनुसार बैधानी करवाई की जाएगी, अन्य साथियों की तलाश की जा रही है, और जहां जहां इनके दौरा सप्लाई किया गया है, उसके बारे में भी जनकारी करके और शिगरी और भी बरामदगी की कोशिश के जाएगी, इसके बारे में इनके जो आपराधिक इतियास तो पुरुक है, लेकिन ये बार-बार ये सूचना मिल लई थी कि वहां से अबैद स्रस्त्र बेचा जा रहा है, बहुत सूचना संकलित करके और तब ये वहां पर दबिश दी गई और मौके से ये सारे सामान बरामद हूँ